जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री उमर अब्दुल्ला की अफजल गुरु की फांसी पर की गई टिप्पणी पर chattisgarh के उप मुख्यमंत्री अरुण साव ने कड़ी प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए उमर अब्दुल्ला के रुख की आलोचना की है। उमर अब्दुल्ला ने कहा था कि 2001 के संसद हमले से संबंधित अफजल गुरु की फांसी से कोई सार्थक परिणाम नहीं निकला। उमर अब्दुल्ला के बयान पर chattisgarh के उप मुख्यमंत्री अरुण साव ने कहा कि उमर अब्दुल्ला का ये बयान अलगाववादी मानसिकता को दर्शाता है। उनका घोषणा पत्र भी इसी ओर इशारा करता है। ये दुर्भाग्य की बात है कि उमर अब्दुल्ला एक आतंकवादी के साथ खड़े हैं जिसने संसद पर हमला किया। कांग्रेस पार्टी को भी ये स्पष्ट करना पड़ेगा कि क्या वे लोग उमर अब्दुल्ला के इन बयानों के साथ इत्तेफाक रखते हैं।
देखिए, जिस अफजल ने देश की संसद पर हमला किया, देश के निर्वाचित जनप्रतिनिधियों पर हमला किया, देश के मान सम्मान और गौरव पर हमला किया, देश के लोकतंत्र पर हमला किया और उमर अब्दुल्ला का ये बयान अलगाववादी मानसिकता को दर्शाता है। उनके घोषणा पत्र भी इसी ओर इंगित करते हैं और ये दुर्भाग्य की बात है कि उमर अब्दुल्ला इस प्रकार से अलगाववादी मानसिकता की बात कर रहे हैं। एक आतंकवादी के साथ खड़ा होना जिसने संसद पर हमला किया और आज कांग्रेस पार्टी जिस प्रकार से उसी उमर अब्दुल्ला की पार्टी के साथ गठबंधन करके चुनाव लड़ रही है, कांग्रेस पार्टी को भी ये स्पष्ट करना पड़ेगा क्या वो आतंकवादियों के साथ खड़े हैं, क्या वो अलगाववादियों के साथ खड़े हैं, उनका समर्थन करते हैं, यह स्पष्ट करना पड़ेगा। वो नेता चाहे chattisgarh के हों, चाहे देश के कांग्रेस के नेता हों, उमर अब्दुल्ला के इन बयानों से इत्तेफाक रखते हैं, उनके घोषणा पत्र पर इत्तेफाक रखते हैं, समर्थन करते हैं, ये स्पष्ट करना पड़ेगा। पर समय समय पर जिस प्रकार से टुकड़े टुकड़े गैंग के साथ कांग्रेस के नेता खड़े होते हैं, उनकी भी सोच को दर्शाता है।